तो कैसे हैं आप सभी? आशा करते हैं बहुत अच्छे होंगे। इस समय जो न्यूज़ आ रही है BSSC second inter level new vacancy को लेकर के, उसमें जो आप लोग फॉर्म भरे हुए थे उसका जो है एडिट का और document अपलोड करने का जो लिंक है वो कल ही जारी कर दिया गया था। तो आइए मैं आपको सीधे वेबसाइट पर ही लिए चलता हूँ, जहाँ से देखेंगे एक एक स्टेप को समझेंगे कि कैसे आपको document अपलोड करने हैं और क्या-क्या एडिट करने के लिए आप लोगों को ऑप्शन मिला हुआ है। उससे पहले जो भी नए लोग हैं वे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करिए, सपोर्ट करिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करिए। तो आइए सीधे चलते हैं वेबसाइट पर, देखते हैं कि क्या न्यूज़ वहाँ पर दिया गया है। ये रहा आप लोगों का वेबसाइट जिस पर कि आपको इम्पोर्टेंट लिंक दिया हुआ है, opening date for edit and upload documents अट्ठारह एक दो हज़ार चौबीस और closing date for edit and upload documents अट्ठारह दो दो हज़ार चौबीस, यानी फरवरी में आप अट्ठारह तारीख तक अपने document को एडिट और अपलोड कर सकते हैं। यहाँ पर दिया हुआ है कि ऑनलाइन सर्विस से लॉगिन करना है। अगर आप अपना रजिस्ट्रेशन नंबर भूल चुके हैं तो कुछ स्टेप दिए गए हैं, उस स्टेप को फॉलो करके आप अपना रजिस्ट्रेशन नंबर, पासवर्ड वहाँ से प्राप्त कर सकते हैं। अब यहाँ पर दिया हुआ है click here to view advertisement, आप यहाँ से एडवर्टीजमेंट देख सकते हैं। और how to edit the information and upload documents, यहाँ से आप document को कैसे अपलोड करना है, क्या करना है, इसमें सारी जानकारी दिए गया है। तो आइए इसको जो है सो ओपन करके देखते हैं, फाइल को डाउनलोड करके देखते हैं कि इसमें क्या जानकारी आप लोगों के लिए है। तो ये डाउनलोड हो चुका है, इसमें एक एक स्टेप को समझिए। यहाँ पर दिया हुआ है अभ्यर्थी ऑनलाइन आवेदन की विवरणी में एडिट करने हेतु आयोग की वेबसाइट जो दिया गया है W W online E B S C dot com, इस पर जा कर के आप अपने यूजर नेम, रजिस्ट्रेशन नंबर एवं पासवर्ड से पासवर्ड से लॉगिन कर सकते हैं, जो उनके पंजीकृत मोबाइल नंबर एवं ईमेल और पर एक आपको जो है रजिस्ट्रेशन के समय जो प्राप्त हुआ था वहीं आपको उसमें देना है। यदि अभ्यर्थी अपना पंजीयन संख्या या पासवर्ड भूल गए हैं तो जो मैं पहले बताया हूँ वे कुछ स्टेप को फॉलो करके आप लोग वो पासवर्ड मंगा सकते हैं और रजिस्ट्रेशन नंबर भी मंगा सकते हैं। लॉगिन करने के उपरांत एक नया पेज आयोग जिसमें अभ्यर्थी की विवरणी डिटेल्स पूरा दिखेगा। उसके बाद यहाँ पर दिया हुआ है कि विवरणी में यदि कोई सुधार वांछित हो तो उसे click here for preview and जो एडिट करना है उसमें आप कर सकते हैं। और यहाँ पर दिया हुआ है कि अभ्यर्थी ऑनलाइन आवेदन में निम्न बिंदुओं में सुधार कर सकते हैं। आप एडिट क्या-क्या कर सकते हैं, किन-किन चीज़ में कर सकते हैं, उसके लिए दिया गया है। अगर आपका नाम में कहीं गलती हो गया है, स्पेलिंग एरर है तो उसको सुधार सकते हैं। माता-पिता के नाम में कहीं एरर है स्पेलिंग, उसको सुधार सकते हैं।
कोटि, जो सबसे ज़्यादा गलती छात्र यहीं पर करते हैं कि रहते हैं किसी कोटि में, भर देते हैं किसी दूसरे कोटि में, तो इसको आप सुधार कर सकते हैं। अगर आपने प्रमाण पत्र में ई डब्ल्यू एस प्रमाण पत्र, क्रीमी लेयर रहित प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र, इसमें किसी तरह का मिस्टेक किए हैं तो उसको सुधार सकते हैं। जन्म तिथि सिर्फ दिन और माह हेतु ही सुधार सकते हैं, यानी जन्म तिथि में आप ईस्वी को चेंज नहीं कर सकते हैं, बाद बाकी आप उसको बदल सकते हैं। सभी प्रकार के शैक्षणिक एवं अन्य प्रमाण पत्रों के निर्गत की तिथि एवं प्रमाण पत्र की संख्या को सुधार सकते हैं, पता जो एड्रेस है उसको सुधार सकते हैं। फिर अभ्यर्थी ऑनलाइन आवेदन के उपरांत बिंदुओं में वांछित सुधार कर सबमिट बटन पर क्लिक कर सकते हैं। यानी सारा कुछ करने के बाद आप जो सबमिट बटन होगा उस पर आप क्लिक कर सकते हैं। यदि किसी अभ्यर्थी को किसी प्रकार के सुधार की आवश्यकता नहीं है तो सेल्फ डिक्लेरेशन चेक बॉक्स पर आप क्लिक करके सेव एंड नेक्स्ट पर आप क्लिक करके आगे बढ़ जाएंगे। इसका अभिप्राय हुआ कि जितने छात्र हैं जो फॉर्म भरे हैं सभी को डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं, चाहे उनसे गलती हुआ हो या गलती न हुआ हो, उससे कोई मतलब नहीं है। ये स्पष्ट हो चुका है कि जितने छात्र फॉर्म भरे हैं सभी को डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने होंगे। आइए देखते हैं कि आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं। यहाँ पर बहुत सारा चीज़ दिया हुआ है, उसको अगर आप यहाँ पर अगर आप नहीं भी अगर गलती है तो पहले ही बता दिया हूँ कि आप उसको अपलोड करना ही होगा। अब देखिए कि डॉक्यूमेंट में आपको क्या-क्या अपलोड करने हैं। तो इसमें है मैट्रिक का अंक पत्र है, मैट्रिक का प्रमाण पत्र है, यानी टेंथ पास का जो मार्कशीट होगा उसको अपलोड करना है, सर्टिफिकेट जो होगा उसको अपलोड करना है, इंटरमीडिएट टेंथ प्लस टू का जो मार्कशीट होगा उसको अपलोड करना है, फिर उसका जो प्रमाण पत्र होगा, सर्टिफिकेट होगा इंटरमीडिएट का, उसको अपलोड करना है, अस्थायी निवास प्रमाण पत्र उसको अपलोड करना है अगर वो लागू हो तो, अगर आप किसी दूसरे राज्य के हैं तो आपको अपलोड नहीं करना है। उसके बाद E W S, N C L C, S C, S T प्रमाण पत्र यदि लागू हो तो उसको लोड डाउनलोड अपलोड करना है। दिव्यांगता प्रमाण पत्र यदि लागू हो तो उसको अपलोड करना है। स्वतंत्रता सेनानी का आश्रित का प्रमाण पत्र उसको आपको अपलोड करना पड़ेगा। कंप्यूटर से संबंधित प्रमाण पत्र उसको अपलोड करना होगा। टाइपिंग से संबंधित प्रमाण पत्र उसको अपलोड करना है। फोटोयुक्त पहचान पत्र उसको अपलोड करना है। भूतपूर्व सैनिक प्रमाण पत्र उसको भी अपलोड करना है। बिहार सरकार में सरकारी संविदा पर कार्यरत होने का प्रमाण पत्र, अगर आप बिहार सरकार में संविदा पर कार्यरत है या आप गवर्नमेंट जॉब में बिहार सरकार में है तो उसका प्रमाण पत्र भी आपको अपलोड करना होगा। अभ्यर्थी वांछित प्रमाण पत्रों को अपलोड करने के उपरांत सेल्फ डिक्लेरेशन चेक बॉक्स पर क्लिक करके आगे बढ़ जाएंगे, फाइनल सबमिट कर देंगे। तो ये इतना सारा डॉक्यूमेंट आपको जो है सो उसमें अपलोड करना होगा। आवेदन पूर्ण रूप से समर्पित करने के उपरांत अभ्यर्थी किसी प्रकार का सुधार नहीं कर सकते हैं। अगर एक बार आप फाइनल सबमिशन कर देंगे तो फिर आप किसी भी तरह का सुधार इसमें नहीं कर सकते हैं।
तो ये जितना सारा document है वह आपको अपलोड करना ही होगा, चाहे आपने गलती किए हैं या नहीं किए हैं उससे नहीं मतलब है। यहाँ पर दिया हुआ है कि अभ्यर्थी अपने प्रमाण पत्रों के मूल रूप में स्कैन कर संबंधित कॉलम में पीडीएफ फॉर्मेट में 50 के बी से 1 एमबी के बीच में फाइल साइज में पीडीएफ को अपलोड करना सुनिश्चित करेंगे। तो ये न्यूज़ था आपको, और एक माह का टाइम मिला हुआ है। जो छात्र, जितने छात्र इसमें फॉर्म भरे हैं सभी को अपने document को अपलोड करना होगा, चाहे उनसे गलतियां हुई हो या न हुई हो। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। जय हिंद।